आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में। अगर आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं और आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हुए आप कई सारे लोगों से चैट करना पसंद करते हैं और चैट के दौरान में आपको कई बार ऐसा समस्या का भी सामना करना पड़ रहा होगा कि आपका जो फ़ॉन्ट का साइज़ है वो काफ़ी छोटा आपको नज़र आ रहा होगा और इस कारण से आपको ये समझ में नहीं आता होगा कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है या किसी ने कोई मैसेज भेजा तो उसने क्या मैसेज लिखा हुआ है, आपको ये पढ़ने में भी दिक्कत होता होगा और इसलिए आप अपने फ़ॉन्ट के साइज़ को आप थोड़ा बड़ा करना चाहते हैं या फिर आपके सामने एक दूसरा केस भी आ सकता है, एक दूसरा सिचुएशन भी आ सकता है या आया हुआ होगा, जो कि आपका फ़ॉन्ट का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है और वो काफ़ी स्पेस आपके चैट हेड में आपको वो घेरे हुए हैं और इस कारण से आप अपने फ़ॉन्ट के साइज़ को कम करना चाहते हैं या फिर आप वो बहुत छोटा साइज़ करना चाहते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि आप व्हाट्सएप में कैसे अपने फ़ॉन्ट के साइज़ को आप छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो फिर आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो फ़ॉन्ट के साइज़ को कैसे छोटा और बड़ा करना है ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखते रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में आपका जो व्हाट्सएप ऐप है आपको उस व्हाट्सएप ऐप में चले जाना है। अपने व्हाट्सएप ऐप में आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में राइट साइड कॉर्नर में आपको थ्री डॉट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। आपको सिंपली उस ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। आप जैसे उस ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक पॉपअप मेन्यू आता है। इस मेन्यू के खुलने के बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे में एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। आपको सिंपली इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। आप जैसे इस ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन नज़र आते हैं। इन्हीं ऑप्शंस में से आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा जिसका नाम है चैट्स। तो आपको सिंपली इस ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। आप जैसे चैट्स वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं वैसे आपको अगेन बहुत सारे ऑप्शंस आपको इस चैट वाले ऑप्शन में आपको नज़र आते हैं। इन्हीं ऑप्शंस में से आपको एक चैट सेटिंग्स का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। इस सेक्शन में आपको सबसे नीचे में फॉन्ट साइज नाम से एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आपको सिंपली इस ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। अब जैसे ही इस ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने तीन ऑप्शंस आते हैं। पहला है स्मॉल, दूसरा है लार्ज और तीसरा है मीडियम। अगर आपका फॉन्ट का साइज़ जो है वो काफ़ी बड़ा है तो फिर आप उसे मीडियम या फिर आप स्मॉल में आप उसे सेट कर सकते हैं। और अगर आपका फ़ॉन्ट का साइज़ काफ़ी छोटा है तो फिर आप उसे मीडियम या फिर लार्ज में आप उसे सेट कर सकते हैं। और अगर आपको इन दोनों में से कोई एक सेट नहीं करना है और आपको मीडियम में रखना है तो फिर आप मीडियम वाले के ऊपर टैप करके आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप जैसे ही इसे सेलेक्ट करते हैं वैसे आपका जो फ़ॉन्ट का साइज़ है वो छोटा या बड़ा हो जाता है। और इस तरह से आप ये समझ गए होंगे कि आप किस प्रकार से अपने व्हाट्सएप में आपका जो चैट्स है उसमें आप अपने चैट्स का जो फॉन्ट साइज़ है आप उसे कैसे छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को रखते हैं बस यहीं तक। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में।